एवरीवन, सुनीता सिंह स्वागत करती हूँ आप सभी का Yare Chemistry Classes में। और अभी अपनी क्लास में करेंगे CBSE syllabus class 11th chemistry session 2023-24 के लिए। इससे रिलेटेड एक शॉर्ट्स वीडियो मैंने डाला था जिसमें मैंने आपको अवेयर किया था कि सीबीएसई ने Syllabus रिलीज कर दिया, अब आप लोग भी अलर्ट हो जाएं और धीरे धीरे अपनी पढ़ाई में जुट जाएं। तो यहाँ पे कंप्लीट एनालिसिस करेंगे, यानी कि पूरी तरह से जानेंगे कि कौन सा चैप्टर कितना इंपॉर्टेंस रखता है, कौन से चैप्टर को कितना मार्क्स दिया गया है, कौन से चैप्टर से आप अपनी पढ़ाई स्टार्ट करोगे तो आपको फ़ायदा मिलेगा। उस उस चैप्टर को पढ़ने से आप दो तीन चैप्टर में उसकी हेल्प ले सकते हो, कितना इम्पोर्टेंट होगा, ये सारी बातें एक करके एक एक करके हम लोग जानेंगे, ठीक है। और वीडियो जैसे ही आपको अच्छे लगे तो जल्दी से लाइक कर देना है, शेयर कर लेना है अपने ग्रुप में ताकि आप आपके दोस्तों की भी हेल्प हो सके, और सब्सक्राइब कर करके रखना है चैनल को, ताकि क्योंकि जब ये चैप्टर्स मैं आपको बता दूंगी तो इससे रिलेटेड सारे वीडियोस मैं प्रोवाइड करूंगी, नोट्स भी आपको प्रोवाइड करूंगी। टाइम टू टाइम हम लोग बातें करेंगे कि क्या क्या कैसे कैसे आगे करना है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे अभी Syllabus की बात कर लेते हैं ना। तो देखिए, सबसे देखिए यहाँ पे एक चीज़ समझिएगा कि अगर आप ये जान जाते हैं कि किस किस चैप्टर से हम स्टार्ट करें जो हमारी पढ़ाई आसान हो जाए और इफ़ेक्टिव हो जाए, तो वो बहुत बहुत बड़ा फ़ायदा होता है आपको। बहुत सारे बच्चे इसी पे जद्दोजहद में फंसे रहते हैं शुरुआत में कि किस चैप्टर से स्टार्ट करूं, पहला स्टार्ट करूं कि बीच से स्टार्ट करूं, कहाँ से करूं, कैसे करूं। तो ये आपकी जो परेशानी होती है बच्चों को, वो सब बातें अभी मैं ठीक कर दूंगी आप, और उसको जैसे जैसे मैं बताऊंगी वैसे वैसे अगर आप फॉलो करेंगे तो एकदम इफेक्टिवली तरीके से आप अच्छा स्कोर भी करेंगे आगे चल के एग्जाम में, और कॉन्सेप्ट भी आपका बहुत अच्छा हो जाएगा, क्योंकि एक चैप्टर किससे कैसे रिलेटेड होता है ये मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। तो सबसे पहले देख लीजिए कि Syllabus में पढ़ना जो रह गया था नाइन चैप्टर वो क्या क्या है। तो सबसे पहला है सम बेसिक कॉन्सेप्ट, जिसको सेवन मार्क्स दिया गया है। Structure of atom है सेकेंड नंबर पे, जिसको नाइन मार्क्स दिया गया है। और तीसरा है classification of elements and periodicity in properties, इसको सिक्स मार्क्स दिया गया है। इसके मार्क्स पे नहीं जाना है, इसके चैप्टर्स के इम्पोर्टेंस पे जाना है आपको। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये, आगे भी एग्जामिनेशन में आपको बहुत हेल्पफुल होता है, इसलिए इसको पढ़ना तो है ही अच्छे तरीके से। इसको ये सोच के नहीं पढ़ेंगे हम लोग कि छः मार्क्स का तो चैप्टर है, नहीं, इसको हम लोग ये सोच के पढ़ेंगे कि ये बहुत कॉन्सेप्ट वाला चैप्टर है जो हमेशा काम आएगा, ठीक है। उसके बाद है chemical bonding and molecular structure, जिसको सेवन मार्क्स दिया गया है। फिर है Equilibrium, जिसको सेवन मार्क्स दिया गया है। फिर है थर्मोडायनेमिक्स, जिसको नाइन मार्क्स स्कोर किया गया है। तो देखिए पहले देख लेते हैं पूरा, फिर बात करेंगे। रेडॉक्स रिएक्शन को फोर मार्क्स दिया गया है और ऑर्गेनिक Chemistry के पहले चैप्टर को इलेवन मार्क्स और दूसरा हाइड्रोकार्बन है जिसको टेन मार्क्स दिया गया है। टोटल हो गया आपका सेवेंटी मार्क्स का चैप्टर्स। तो इसमें आप देख सकते हैं कि रेडॉक्स रिएक्शन को सबसे कम मार्क्स दिया गया है। इससे बहुत छोटा सा क्वेश्चन आता है, ज़्यादा मेहनत वाला क्वेश्चन नहीं आता है, ठीक है।
अब देखिए जो सबसे स्कोरिंग है, जो सबसे ज़्यादा स्कोर करवाएगा वो है हमारा केमिकल थर्मोडायनेमिक्स। ये देखिए जब Syllabus आप डाउनलोड करेंगे सीबीएसई की साइट से तो केमिकल थर्मोडायनेमिक्स ऊपर है, Equilibrium नीचे है, तो लिखते वक्त मेरा ऊपर नीचे हो गया, उससे कोई परेशानी आपको नहीं होगी। सिर्फ चैप्टर्स जानना है कि ये चैप्टर्स पढ़ना है, इसको इतना स्कोर किया गया है। ये मैंने क्यों बता दिया कि बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं इसलिए, ठीक है। अब देखिए Structure of Atom को कितना दिया गया है, नाइन मार्क्स, तो नाइन नाइन मार्क्स वाले दो चैप्टर्स हैं हमारे पास, है ना। अब देखिए जो चैप्टर्स कंप्लीटली डिलीट कर दिया है उसके बारे में भी जान ले, डिलीटेड है बेचारा फिर भी उसको जान लेते हैं हम लोग कि क्या है कैसे है, ठीक है। तो यहाँ देखिए कंप्लीटली डिलीटेड चैप्टर्स है, स्टेट्स ऑफ मैटर एकदम नहीं पढ़ना है, बिल्कुल ही नहीं छूना है इसको आपको। फिर हाइड्रोजन को कंप्लीट डिलीट कर दिया गया है, S block, P block, environmental chemistry को भी डिलीट कर दिया गया है। यानी कि एनसीईआरटी बुक के अंदर 14 चैप्टर्स हैं जिसमें से इस 5 चैप्टर्स को डिलीट कर दिया गया। ये देखिए ये बुक नंबर फर्स्ट है, तो पिछली बार भी मैंने इस पे वीडियो बनाया था जो बच्चों को पिछले सेशन के बच्चों को बताने के लिए, इसलिए वो पेंसिल से मार्क है यहाँ पे, तो उस पर आप ना देखना, ध्यान देना। यहाँ पे आप देखो कि जो ये जो चैप्टर्स पढ़ने हैं आपको ना, उस चैप्टर्स में से सारा चैप्टर देखिए, इसका हम बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़ना है, Structure of Atom पढ़ना है, फटाक से हो जाएगा। क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स आपको पढ़ना है। उसके बाद बारी आती है chemical bonding and molecular structure भी आपको पढ़ना है। स्टेट्स ऑफ मैटर सिर्फ इस, इस बुक के अंदर सिर्फ स्टेट्स ऑफ मैटर को हटा दिया गया है, बाकी थर्मोडायनेमिक्स और Equilibrium तो आपने देखा ना, अभी बताया है मैंने कि ये सबको आपको पढ़ना है। तो ये पहला बुक हो गया आपका, समझ गए आप लोग। अब ये देखिए बुक नंबर सेकंड है, इसमें रेडॉक्स रिएक्शन आपको पढ़ना है, हाइड्रोजन नहीं पढ़ना है, पिछले बार भी नहीं पढ़ना था इसलिए कटा हुआ है। फिर एस ब्लॉक भी नहीं पढ़ना है, कटा हुआ है। पी ब्लॉक भी नहीं पढ़ना है, अपनी बुक में भी आप कर सकते हो ऐसा काम, ठीक है, तो ये नहीं पढ़ना है। उसके बाद बारी आती है क्या नहीं पढ़ना है, सो देखिए हाँ यहाँ पे फिर आपको इलेवन ये जो चैप्टर है ऑर्गेनिक Chemistry ये पढ़ना है, इलेवन मार्क्स का है ये चैप्टर ट्वेल्व मार्क्स इलेवन, ओके। ये आपका यूनिट थर्टीन है जिसको कि पढ़ना है आपको पूरा पूरा, ठीक है। अब देखिए हाँ यहाँ देखिए इन्वायरमेंटल Chemistry के अंदर आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है, ठीक है। अब हम लोग जानेंगे कि इन सारे चैप्टर्स के अंदर हमें क्या क्या पढ़ना है, ये देख लेते हैं। अब करते हैं अपने उस टॉपिक पे जिसकी क्यूरियोसिटी आपको सबसे ज़्यादा होगी कि इन सारे चैप्टर्स में से क्या डिलीटेड है। तो आपको बता दूं कि जितना मैंने दो तीन दिन लगाया है इसको समझने के लिए कि क्या डिलीटेड है, तो जो देखा है मैंने Syllabus को पढ़ते वक्त उसके अकॉर्डिंग ये आपको बता दे रही हूँ कि ऑलमोस्ट सारा कुछ आपको पढ़ना ही है, कुछ भी डिलीटेड इन सब में से नहीं है। जैसे ये जो नाइन चैप्टर्स आप देख रहे हैं इनमें से वैसा कुछ भी डिलीटेड नहीं है जो कि आपको ये बता दिया जाए कि ये चीज़ नहीं पढ़ना, क्योंकि इतना ज़्यादा पढ़ना है जो उसमें सारा कुछ लगभग दे ही दिया है ऑलमोस्ट। मैं, मैंने आपको कहा कि सारा चीज़ दिया है पढ़ने के लिए, एक एक चीज़ मैंने मैच कराया है। और कहीं पे अगर एक आध वर्ड नहीं लिखता है सीबीएसई कि ये जैसे आपके आपकी एनसीईआरटी बुक में जो दिया है और सीबीएसई ने उसे नहीं लिखा है, it means ये नहीं कि आप उसे नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि एक दूसरे से रिलेटेड है, that's why आपको पढ़ना। यानी कि एक सिंपल वर्ड में आपको समझा दूं कि ये नाइन चैप्टर्स आपको पूरे पढ़ने हैं, इनमें कुछ भी आपको छोड़ना नहीं हुआ, क्योंकि आप समझते हैं इस चीज़ को ना जब पढ़ते हैं तो कि कोई एक वर्ड आप कोई भी, जैसे आप मान लो कि एटॉमिक स्ट्रक्चर में कोई कह देगा कि एटॉमिक नंबर नहीं पढ़ना है तो कैसे आप पूरा चैप्टर्स पढ़ोगे? या कोई कहता है कि एटॉमिक वेट एटॉमिक मास में रिलेशन नहीं पढ़ेंगे, एटॉमिक वेट और एटॉमिक नंबर में क्या रिलेशन है ये नहीं पढ़ना है, तो फिर कैसे आप पूरा एटॉमिक स्ट्रक्चर पढ़ेंगे? बात को समझ रहे हैं आप कि क्या कहा गया कि जो भी टॉपिक है उसमें सब कुछ पढ़ना ही है। बहुत माइन्यूट मतलब एक आध जगह पे कुछ ऐसे वर्ड्स थे जो एनसीईआरटी के अंदर आपके हैं और वहाँ Syllabus के अंदर नहीं दिए हुए हैं, तो उससे इसलिए मैंने यहाँ पे वो मेंशन नहीं करा है कि ये चीज़ आप नहीं पढ़ेंगे, आपको इसमें सब कुछ पढ़ना है। ठीक है, बात आई आपके समझ में। अब बारी आती है कि किस चैप्टर से आप स्टार्ट करेंगे, तो आप स्टार्ट कर देना चैप्टर, देखिए आपको मैं बताती हूँ, पहला चैप्टर है सम बेसिक कॉन्सेप्ट्स, तो इससे स्टार्ट नहीं करेंगे हम लोग, हम लोग स्टार्ट करेंगे स्ट्रक्चर ऑफ एटम से। स्ट्रक्चर ऑफ एटम से पढ़िएगा, ये एक तो पहले मैक्सिमम स्कोरिंग चैप्टर है, और दूसरी बात कि स्ट्रक्चर ऑफ एटम जब आप पढ़ेंगे तो इसमें आपको एटॉमिक नंबर पढ़ना है, एटॉमिक वेट पढ़ना है, रिलेशन पढ़ना है, दोनों में आइसोटोप्स, आइसोबार सब कुछ पढ़ना है, जिसका बहुत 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 बेनिफिट मिलता है किस चैप्टर में, चैप्टर थ्री में, क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स में, क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स में। क्योंकि जब क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स आप पढ़ेंगे तो वहाँ पे फिर आता है क्या, पीरियोडिक टेबल, और periodic table dependents on atomic number. तो पहले स्ट्रक्चर ऑफ एटम पढ़िए, एक तो मैक्सिमम स्कोर कराने वाला चैप्टर, दूसरी तरफ कि इससे आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का पता चल जाता है, जिसका यूज आप क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स में करते हैं, कैसे क्लासीफाई करेंगे, क्या करेंगे, तो ये बहुत हो जाता है। देखिए ये दोनों एक दूसरे से रिलेटेड है, तो जैसे आपने इसको पढ़ा फिर इसको पढ़ लिया, तो नाइन सिक्स फिफ्टीन मार्क्स तो आपने पढ़ लिया। और जैसे ही आप एटॉमिक स्ट्रक्चर पढ़ते हैं तो आप ये समझने लगते हैं कि कॉन्फ़िगरेशन के अकॉर्डिंग किसके आउटर मोस्ट सेल में आठ इलेक्ट्रॉन है, किसको आठ इलेक्ट्रॉन के लिए कितना इलेक्ट्रॉन का नीड होगा, ये जैसे कॉन्फ़िगरेशन आप सीख जाएंगे तो, तो क्या है कि उसका फ़ायदा आपको फिर फोर्थ नंबर पे मिलता है, किसमें, chemical bonding and molecular structure में। क्या फ़ायदा मिलता है इसमें भाई, कि जैसे इसमें क्या कहा जाता है कि केमिकल बॉन्डिंग, बॉन्डिंग फॉर्मेशन होता ही है इसी के लिए कि ऑक्टेट कंप्लीट कर ले, स्टेबिलिटी गेन कर ले। तो ऑक्टेट के लिए ये जानना भी जरूरी है कि ऑक्टेट कब बनता है, आउटर मोस्ट सेल का इलेक्ट्रॉन क्या होता है, यानी वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या है, कैसे कब गेन होता है, कब लूज होता है, कब शेयरिंग होता है, ये सारी बातें समझनी होती हैं। तो atomic structure one of the most important topic of class eleven है बच्चों, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। अपने सारे टीचर्स का अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है, आप और भी जगह जगह सर्च करेंगे तो आपको तरह तरह की बातें सुनने को आएंगी, लेकिन ट्रस्ट मी बच्चों, अगर आप लोगों ने इस बात को समझ लिया जो मैं आपको बता रही हूँ कि स्ट्रक्चर ऑफ एटम पहले पढ़िए। स्ट्रक्चर ऑफ एटम जब आप पढ़ लेंगे तो बहुत ऐसा चीज़ है जो आपकी नॉलेज में आने लगता है, आप समझने लगते हैं बातों को। और उसके बाद आप some basic concept of chemistry जब पढ़ेंगे तो उसमें केमिकल कॉम्बिनेशन पढ़ना है ना, तो केमिकल कॉम्बिनेशन कैसे पढ़ेंगे जब तक आपको एलिमेंट का एटॉमिक नंबर, एलिमेंट कैसे रिएक्शन करता है, क्यों रिएक्शन करता है, ये पता ही नहीं होगा, तो ये some basic concepts of chemistry कैसे पढ़ेंगे आप। अब आप में से कुछ बच्चों के दिल में ये भी दिमाग में आ रहा होगा कि टेंथ में पढ़ा है मैंने, ठीक है टेंथ में आपने पढ़ा है, लेकिन फिर भी अगर टेंथ में आपने पढ़ भी रखा है तो फिर तो आपको क्या है, इस चैप्टर को अभी रिव्यू करने का भी नीड नहीं है। आप पहले क्या करेंगे, स्ट्रक्चर ऑफ एटम से स्टार्ट करें और इसके सीक्वेंस में बढ़ेंगे तो आप यहाँ तक तो तीन चैप्टर को रिलेट करके पढ़ लेंगे तो पंद्रह और सात बाईस नंबर हो गया, ठीक है। उसके बाद रेडॉक्स रिएक्शन में भी उसका इस्तेमाल होता है, चैप्टर नंबर सेवन में भी उसका इस्तेमाल होगा। रेडॉक्स रिएक्शन के अंदर भी वही होता है, इलेक्ट्रॉन कैसे आपका पॉजिटिव निगेटिव चार्ज होता है, ये सारी बातें जो बताई जाती है, loss of electron, gain of electron, तो ये जस्ट लाइक केमिकल बॉन्डिंग से रिलेट कर जाता है। तो कहने का अर्थ क्या हुआ कि एटॉमिक स्ट्रक्चर से स्टार्ट करें, एटॉमिक स्ट्रक्चर पहले कंप्लीट पढ़ें, मैंने पढ़ा रखा है चैनल पे आपको। अगर आप लोगों को उसका हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो उसके लिए कमेंट में डालिएगा मुझे, कोशिश करती हूँ मैं जल्दी ही टेलीग्राम ग्रुप बनाऊंगी जिसमें आप लोगों से जुड़ूंगी, तो प्रयास जारी है सभी चीज़ों का। तो यहाँ देखिए स्ट्रक्चर ऑफ एटम पहले पढ़िए, फिर क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स, फिर केमिकल बॉन्डिंग पढ़ लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आ, फिर आपको क्या करना है, रेडॉक्स रिएक्शन पढ़िए, और सबसे ये जो ज़रूरी बात, ऑर्गेनिक Chemistry हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। बहुत अच्छा लगता है पढ़ने में भी और बहुत आसान भी है, कोई मेहनत आपको नहीं होगा। और सारी सारा चीज़ मैं आपको एक एक करके पढ़ाऊंगी, कोई चिंता करने की बात नहीं है। तो यहाँ पे मैंने एक कंप्लीट एनालिसिस किया है और समय पे समय समय पर जैसा मुझे महसूस होगा कि और भी कुछ आपको बताना चाहिए Syllabus से रिलेटेड, तो अलग एक नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी। अभी फ़िलहाल जो मेरे दिमाग में आया कि आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाहिए, बताना चाहिए, ताकि आपकी कुछ हेल्प हो जाए, तो मैंने वो चीज़ आप आपको बता दी, ठीक है। Thanks for watching, subscribe.